नमस्कार अभी हमारे साथ नाशिक के कालाराम मंदिर के आचार्य महामंडल इश्वर महंत सुधीर दाजी महराजय आयोध्या मनुनिर्मित नगरी है और आप सभी जानते कि राम जन्म भूमी का महत्व क्या है अनन्य साधारण ये महत्व है आज 200 साल के बाद में हिंदू संस्कृती मानो वापिस जागुरुद हो रही है आधरनिय मोदी जी आधरनिय योगी जी ने ये जो पुरा प्रकल्प विश्व हिंदु करिशत संख और सभी कारसेवकों ने जो बड़ा संगर्ष किया वो संगर्ष के बाद आज ये सुवर्ण दिन दिखाई दे रहा है और जैसे आयोध्या मानो दुल्हन की तरह सजी हुई है और बड़ा अनन्द बड़ा उच्छाह सभी जगा यहाँ जितने भी दर्शनार थी आ रहे है उनको ऐसे लग रहा है कि हमारा जो जन्म है मनुष् हमारा जन्म सफल हो गया इस तरह की भावना आज सभी भाविकों में है और पुजन का जो विधी है कल से प्राशित विधी शुरू हो गया आज सभी देवताओं का अधिवास होता है पुष्पा दिवास होता है जला दिवास होता है शया दिवास होता है केशरा दिवास होत काडाराम मंदिर और आयोध्या का शिराम मंदिर इसके बार में आप क्या कहना चाहेंगे जी नासिक और आयोध्या जी का अनन्य संबंध है जब प्रभुराम चंद्र जी बन्वास के लिए पधारे थे तो उनकी परणकुटिया वहाँ थी और जब रावन का वद हो गया उसके पशात जब पुष्पक पिमान से सिता मया को जब वापिस पंचवटी की दरशन करने की अभिलाशा हो गई तो पुष्पक पिमान कहते कि पंचवटी में उतर गया और जब सिता माता बड़ी प्रफुलित थी बड़ी आनंदित थी तो अन्मान जी महराज जी ने कहा था कि मेरा जनमस्तान अंजेनेरी बगल में है तो वहाँ आप भी चलिए तो राम जी ने कहा कि भरत अगर मैं शाम तक आयोध्या जी नहीं पहुचू तो भरत जो है अगनी प्रवेश करेंगे तो इसलिए उन्होंने कहा कि जैसे आयोध्या मुझे प्राणप्रिय है उसी तर नासिक पंचवटी भी मुझे प्राणप्रिय है तो यहाँ नित्य मेरा निवास रहेगा इसलिए जो काले राम जी का मंदिर है वहाँ राम जी का नित्य निवास माना गया इसलिए आदरनिय प्रधान मंत्री नरिंद्र जी मोदी परसो मंदीर में आये थे और मैंने ही उनका संकल्प किया था पुजन किया था और बड़ी धुमदाम से उनोंने वहां से वरत का आरंब किया और 11 दिन आदरनिय प्रधान मंत्री आपना वरत रखने वाले है